आगे चले और कहीं न कहीं इस दिवेट को और प्रोड करें पॉब्लिक बेस्टे लेके जाएं लोगों को मोटिवेट करें और पॉब्लिक टू पॉब्लिक इडिलेशन की भी ज़रूरत है अनोग चारी इंफर्मल देखिये हैं तो नेपाल से कितने लोग इंडिया में जाते ह् हैं को ऑक्करते हैं अधुकिया रिलेशन है। लेकिन इसको हम सब्दमें जब बिशेस कहा देंगे, तो आपको दिलोग शुरू हो जाएक। बखड़ा खाला करने वाले कुछ लोग है, हम तो उसको ही जिलेते हैं। हमको कोई बिशेस कोई खल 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 तोड़नी रहा है। आपके यह थ्रेंज आता है भामकरा में हम लोग चाते हैं। क्यों हो, हम तो बिशेस हैं इसलिए तो हम को मिलता हैं, तो को चाहिनी तो नहीं जा पाएगा। कोई अफगानी तो नहीं जा पाएगा। फिशेस कोड़ है। लेकिन साथ उसको उस तरह से भ्रोल करके क्या करते कि लोगों को आप जो एक चांस देते हैं कि वो कमिंट करें या कुछ उसमें वो उस तरह से नहीं होना चाहिए या मेरा भी पचार है और इन सब चीजों पर हमें विचार करने के ज़रुत है और यह हमारी सिमाइक है में इस रूट में देखा हूँ, हमें पता है, हम जो अमोदिया है, कि CGI वेरिगंस, यह अफिस, फिनने से पहले, इंडियान इंब्यक इतना लोगों को एसिस्ट कर रहा है, इतना एजुकेशन सेक्टर में, हेल्प सेक्टर में लगानी कर रहा है, इतने लोग भारत में जा र लेकिन आपका यहां रहने से इस सेक्टर का जिनका चेरा देखते ही तक बंडु में कहता है कि यह पिहारी आ गया यह इंदियन आ गया हमको वह उपादी वहां मिलता है लेकिन आपको भी इसके बारे में क्यों नहीं हो पारा आपके तरफ के यह अभी बहुत जादा इंफुर में दिखला होगा मेरा रिक्वेस्ता इसको धायन नहीं देंगे और आप लास्ट में फिर मैं एक वारा आपके इस अजादी की 17 साल के उप्लक्षने अजादी की अम्रीत मोह सब्लक्षने आपके द्वारा रख्टे गए कार इकरम के माध्यम से आपको और आपके संतुम मा मैं पर बाइस अज Rare ξाता रहे आपकी परगती में हमारी परगती है आपकी इसमी हमारी वालीывает 사नी के साथ में भुप स्वार वाह है इसलिए कि आपका परगती होता रहे जोई ON प्रफिशन सेक्टर में हो या सुशल सेक्टर में हो यह होता रहे चंजेज आता रहे यह इस रुखाऊनर है और आप लोगों पुलाया इसके लिए बहुत पूछ जन्नीवाद पूछ जन्नीवाद इसके अपने बहुत अच्छे पॉइंस को अंडर लाईनी किया बहुत आरी बिश्या निया है तो कि शाल किया जायेगा अब मैं प्रोफिशन इन नी सेक्टर में इसके बिश्यों सेक्टर में ज़िए विए अधिन्ट शेफ पॉंस्वराथ सर्थ पॉंसर्थ पॉंसर्थ इहा के चारेले के अन्पजादी कारी हमारे पूरुफ एंपस में फ्लमूरुद मीदी सर्थ नेपाल के प्रमु पुद्यूपती एक फ्रेजी सर्थ अभी नेपाल भारत सर्थ अभ्यक्ति और हमाज हिंदी दिभाद के एक वंपरेट प्रोफेशर् इंपस्थित महानुदाद भारत नेपाल के बीच इस इकास साजेदारी एक ऐसा भिसे है जिस पर बोला जाए और लिखा जाए सिमाओं के साथ तो कम से कम हजार प्रिश्ट का एक ग्रंथ तो अवस्थी प्याद हो जाए हमारी संस्कृति अपने आप में एक दिलक्षन संस्कृति है एक कहाबत है कि परोसी तो सब के होते हैं लेकिन अच्छे परोसी भागिसालियों कुम होते हैं वो एक बर्दान होता है मिश्यत रूप से भारत के लिए नेपाल या नेपाल के लिए भारत एक अच्छे परोसी है और एक दूसरी के लिए बर्दान हो जहां तक हमारी विगास की परमपरा है विगास अपने आप में सिर्फ आर्थिक विगास नहीं होता है सांस्कृतिक विगास होता है राजनेतिक विगास होता है तरस पर … . टेक्निकल या राविविक विकास होता है ता वना गतो हा तक स्माजिक विकास होता है उसमे एक आर्थिक विकास की है если we got time शोटा सा परिवासा थाव सुन मरिवास है तेंज गया माइंड सेट प्रतिद्वन्दता बढ़ती है, बैचारिक संंगर्ष होता है, कभी भी बैचारिक संगर्ष को हमें रिनात्मद पिष्टिकूर्ष से नहीं देखना चाहिए, कि उसी में तो समस्या का समाधान भी है हम इस रूप में इसको लेना चाहिए कोई मुझे गाली देता है मैं यह चोटा सा उध्रन देना चाहूंगा कि जब द्यानन्द सुरस्त जी भासन दिया करते थे और उस समय में बीवेकानन जी उनके आलोचक हुआ करते थे नरंद्र के इभ्यार्फी के नाम से तो हमेशा गाली देते थे बंच में जाते थे उनको अनापस ना पूलते थे एक दिन उनके बुलाया उसको लड़के की चेहरा कुदे कर समझा कि आदमी कुछ बंग सकता है जी इसको सही दिशा देने की जरूरत है उनके लड़के को बुलाया जरि किसका होगा आपका हो जाएगा उन्हों नरंदर को एक फल दिया जो नरंदर हमेशा गाली देता था बैरन सुरोस्वती को फल कैसी चुकार करता तो उन्हें पूछा कि तुमने तुमको मैंने फल दिया तुमने लिया तुद नहीं लिया तो फल किसका रहा तो आपका रहा तुम मुझे गाली देते हूं जवाब मैं नहीं देता हूं गाली किसकी रहते हैं मेरे अंदिर समझ गया है और बाद में दुनिया ने देखा कि स्वामी बिवेका नंद का जन्व हुआ इसी प्रकार बैचारिक अंतरदंद होता है हमें उसको सकारात्मक रूप से लेना चाहिए जहां तक भारत और नेपाल के पिकास के गाथा का आने वाले दसमट में हमें दिवन देना है तो वैसाई है कि समुंद्र को हमें चोटे से गगरी में रखके आपके सामने प्रस्तित क हमारी तिहास आज की तिहास नहीं है पिकास की तिहास भी आज की तिहास नहीं इस देश का उत्पति करता ही जो ने मुनी ने नामके मुनी थे खट्वंडू में जाका के नेभाल सब्सक्र हिए वहारप के करनाचक के तरफ से अँ हुआ त SUPER मद्रीक है कि जब तक सारे जुत पुजारी नेपाल बंसी उपाद्याय होते हैं हमारे सुस्कृतिक लेंदें हैं वैवाहिक लेंदें कोई आज का शुरुआत नहीं है सिर्फ मदेशी लोग की साधी लिया मदेशी बात नहीं है है वारे रतुर्व राजगराने की बहुतों की साधिय ले नेता जन्मी भारत ब्दीजें हुआ हुआ जो आज भारत मिरोधी भावना बढ़का कर बोड्बैंक के रूपि प्रिव कर रहे हैं उन सब का जन्म और कर्मी भारत में हुआ है कि लर्ण सर्व एक बहुत अच्छी बात है कि पावुराम भट राई तो आठी का देन है ना कि पच्छी समझाता तो आप नहीं न कराया लेकिन उसे पहले चंद सेखर जी सुप्रेणुग स्वामी आकर के भी प्रजातुंद क्यांगुलन प्रसफ़वतात उन्नु भूग न प्रतेक पर्स एक हजार पांसे कुण रुप्य का लगानी नेपाल की विकास कारी में कर रहा है अब सिब सरकारी चित्र का विकास नहीं हो रहा है जॉइंट वेंचर में हमारी है तेर सो से जादित फूजिक्स अभी भारती स्वयूद से चलना है और नेपाल के बी आई में 30% से जादा योगदान सिर्थ भारती है व्यावसाईयों, उत्यों पतियों, सरकारों और अल्य लगानी करता हो जाए यह जो विकास है और सिर्फ किसी एक शेत्र में नहीं हो रहा है और दुविप शेत्र में हो रहा है, निर्मान शेत्र में हो रहा है, संचार शेत्र में हो रहा है, कनिक्टी वीची के लिए सड़क शेत्र में हो रहा है इसलिए समग रूप से मैंने कहा कि करीब करीब एक से एक हजार पांच से प्रतीक बर्स भारती लगानी के तुआरा नेपालनी दिकास कारे का संचालन को हो रहा है जो उपलब्ड डाटा क्या धार पर मैं का रहा हूं इसकी प्रमारिक्ता मेरे पास में अगर आप चाहेंगे तो मैं दे सकता हूं दूसरी बात भारत हमारे देश में बहुतिक प्रिकास में भी प्रमुक्र भूमिकाट के लिए सीजियाई के ओफिस के द्वारा मात्मा गांदी फाउंडेशन के द्वारा सैकुल बच्चों को प्रणान गरना यहां से हर एक साल सैकुलों भी द्यारती के इंजिनेरिंग कोफ्री और अन्याध्यन के लिए इंडिया भेजना इसा बौधिक परिवर्पन का निशानी है इसी प्रकार अगर हम इसकी दिकास की बात किया जा एक चोटी सी भूम मैं पकलाता हूं उन्हें से 90 के बाद में भारतिये नेपाली रुपया का पैगिं भा किस्तिक क्या होती है कि रोना काल में जो विकास का दर गिरा हमारे हां हुकम से जो विकास का दर गिरा हमारे हां कि रोना से पढ़ ले बिविन आंदोलनों के कारण से विकास का दर जो गिरा यहां हमारी एक्सपोर्ट्स धड़ी इंपोर्ट्स बहुत बढ़ी अगर भारति कि इस्थिर रुपया के साथ अगर बीनमेदर नहीं जुड़ा होता तो आज दुनिया में हम कहा होते हैं हमारी विगास के स्थिति अपनी क्या होते हैं तो बीनमेदर जैसे अंतराश्टी लेंदेन के मादेश के स्थिर्ता में भारफ के बहुत बढ़ा महत्पुर्ण और यो बात करें तो नेपाल में अगर वेवस्थि और बैग्यानिक तरीका से वीगास नहीं हो उसका असर भारत पर कितना पढ़ता हैं वो सी बेरिज के प्रफार कुदेशर नहीं कुदेशने हैं भारत सब्सक्राइब निवस्तित और प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं उसका परिणाप चंपारंग उत्तर प्रदेश गुराटूर इस सारी तस्किति के क्या दसा हो रहा है भारत नेपाल की अगर प्रयावरें छित्र संग्रचित नहीं हो तो इसका इतना दुर्भाबना भारत की सब्सक्राइब पढ़ेगा हम लोग इस चीज के प्रति सचेत और इसके अनुसार नए तरीके से कारी दीती लाने की जरूरत है उसमें आप सबका योगदान और स्वयोग होगा ऐसा मेरा विचार और आसा है कि क्नेक्टिवीजी की बात करें भारत की नेपाल के करीब करीब वर्किंगे पॉप्लेमारे एक करोड करीब करीब दू करोड के आसपास एक करोड़ी 70 लाग के आसपास अवर्किंग पॉपले में इसका करीब करीब कि यहां कि यहां कि दूर कि प्रेकार टेकनिकल शिक्टर में हो बड़े मैंगेल सेक्टर में में हो निर्मान सीथर्मियो एक घठना पुकम के समय में में भारतियों के विरूथ में या पतला दोने दूर hedge इतने लिए तो बीवाद जंदा और जंदा के बीच में नहीं यह विवाद है जिसकों की भरकाए जाता है लोगों को इमसे तेला जाता है और उसको मत में परिवर्थन करेते अपने लिए सप्टा का दिवस्था करने का प्रयास क्या जाता है एक और भी बाद है कुछ ऐसे बर्गभी नेपाल में जो चाहते हैं कि भारत के धिरुद में अपने विचार को रखो और उसे कुछ भी से इस लाव उठाओ वहाँ पर प्र्जेक्ट जाए इसलिग आप पार्जेक्ट सिलेक्शन पर भी विचार करें कि बहुत से ऐसे जगह हैं जहां कि आपकी प्रॉजेक्ट की नियाउचीथ है जब-जरूरी है लेकिन वहां आपकी प्रॉजेक्ट नहीं पहुठ नहीं पोईंगे व connections बापने जां जब केमपस सीप हुआ चाहते थे आपके कार्याले में हम लोग उने पीसों मैं हम लोग तुमसे कम दीस वारें आए उस मेडम कॉंसलेट हुआ हुआ तर्किति उनको आदर के साथ उन्हें ठाकुराम हम लोग हुमाए उन्होंने बचल भी दिया साथ आपके ऑफिस के किसी कोल में हमारे हाइस पड़े होंगे कि खाकुराम कॉलेज जैसे कोलेज जो तराइट की दिकास के लिएकर आपका योगतार होना चाहता है तो कितना पुराना नेपाल में किसरा सबसे बड़ा है मैं राइक जिसरा दुसरा सबसे पुराना कॉलेज है किसरा सबसे बड़ा पुरा प्रियास करने के बाद भी बहुत अस्वासन पाने के बाद भी कोई सहयोग फ्राफ करने में सफन नहीं होता है क्या आपकी सीमा नहीं है जहां आप हैं जहां कि पीचरों को किसी जो कि आपने समझा कि आपके कारिकरम में आबें क्या उस संस्था के पर भी आपकी कोई जिदुवारी नहीं तो इसका जवाब देंगे और अबस ही हम लोगों को सहयोग करेंगे तो छोटी-छोटी सीमा है कि पुजिक का सही एक और सीमा की बात मैं करूंगा आप इतने प्रोजेक्ट चला रहे हैं इसे करके माइक्रो लेगे मालूम है आपको कि ग्राउंड लीटी में आपके प्रोजेक्टों के साथ क्या दसा हो रहा है क्या आपने करी जाके देखा उस जगा एक में उधारन देना चाहता हूं गवर्मेंट जुदी स्कूल में आपका एक बहुत बड़ा कुस्टल से बन रहा है करी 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 करूर के इस्टिमेंट से आठ बर से पिसले बन रहा है क्या किस दसा दो रहा है को आपके